नमस्कार मित्रों, shiv ayurveda में आपका स्वागत है। कई माताएं बहनें एक परेशानी से पीड़ित रहती हैं। अक्सर वो लगभग 90% महिलाओं को होती है, जिसे leucorrhea या white discharge की प्रॉब्लम कहते हैं। ये परेशानी जब होती है तो उनका शरीर सूखता चला जाता है, चेहरे पर तेज नहीं रहता है, शरीर में दर्द होता है, खासकर कमर में दर्द हमेशा बना रहता है, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, पेट का डाइजेशन भी अच्छे से नहीं रहता है, और तो और कभी कभी उनको हल्का बुखार सा भी मालूम पड़ा रहता है। शरीर में हमेशा कमजोरी सी लगती है, स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं इसका परमानेंट और स्थायी उपचार बताऊंगा। पहले आप ये समझ लें कि ये किन किन कारणों से होती है और हकीकत में ये है भी या नहीं है, किसको बोलते हैं white discharge, leucorrhea क्या होता है। वैसे एक कुदरती तौर पे माताओं बहनों का, महिलाओं के शरीर का एक सिस्टम होता है। अगर योनि से बिल्कुल चिपचिपा ट्रांसपेरेंट अगर पदार्थ बाहर निकलता है तो उसे leucorrhea न समझें, वो एक लुब्रिकेंट है और लुब्रिकेशन के लिए ये एक प्राकृतिक नियम है, ये कुदरत का नियम है, ये तो सभी की योनि के द्वारा निकलता है, उसे leucorrhea न समझें और फालतू में भ्रम में न रहें। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, चिपचिपा होता है और ज़्यादा मात्रा में नहीं निकलता है। इसके ठीक विपरीत द्रव चाहे पतला हो चाहे गाढ़ा हो, सफ़ेद और बदबूदार जो पानी निकलता है उसे leucorrhea का नाम दिया जा सकता है, white discharge का नाम दिया जा सकता है। अब इसके कारण को समझ लेते हैं। इसके वैसे कई कारण हो सकते हैं। इसको कुछ एक्सपर्ट ये बताते हैं कि जो लड़कियां कम उम्र से ही हस्त मैथुन शुरू कर देती हैं, एक सर्वे के अनुसार 89% महिलाएं किसी न किसी रूप में हस्तमैथुन करती हैं, तो लगातार जब ज़्यादा हस्तमैथुन किया जाता है तो उससे भी ये परेशानी हो जाती है। इसके अलावा जो लड़कियां या महिलाएं तेज मिर्च मसाले, तामसी भोजन, ज़्यादा कॉफ़ी और चाय का प्रयोग करती हैं, उनका पित्त हमेशा बढ़ा हुआ रहता है, उनको भी ये परेशानी हो जाती है।
इसके अलावा विवाह उपरांत जो महिलाएं उल्टे सीधे आसनों के द्वारा सेक्स की क्रिया करती हैं उनको भी ये समस्या हो जाती है। जो महिलाएं ज़्यादा अंग्रेजी दवाओं का सेवन करती हैं उनको भी ये समस्या हो जाती है। वैसे आयुर्वेद में ये परेशानी, white discharge की परेशानी, leucorrhea की परेशानी तीन प्रकार की होती है, वात, पित्त और कफ। वात से होने वाली वातई leucorrhea, पित्त से होने वाली पित्तई leucorrhea और कफ से होने वाली कफई leucorrhea कही जाती है। अधिकतर महिलाओं को पित्तई leucorrhea होती है, जो हमेशा इनका पित्त बढ़ा रहता है। <clears throat> आयुर्वेद में कई औषधियां ऐसी हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को समान करती हैं और आयुर्वेद में सारे रोग वात और पित्त के ही होते हैं, चाहे कैंसर ही क्यों न हो। कैंसर की भी एक लंबी श्रृंखला है, शुरुआत में कुछ और रोग होते हैं, अंदर ही अंदर शरीर के अंदर क्या चल रहा है कोई नहीं देख पाता है, किसी को पता नहीं होता है। लेकिन जब कैंसर तक की यात्रा पूरी हो जाती है तो शरीर में कैंसर हो जाता है। लेकिन ये भी आयुर्वेद के अनुसार वात, पित्त और कफ का संतुलन बिगड़ने से ही होता है। तो इस प्रकार से मैं इसमें एक ऐसी औषधि बताऊंगा जो काफ़ी लंबे समय से कितनी पुरानी leucorrhea की शिकायत हो उससे ठीक हो जाएगी। वैसे हर व्यक्ति की दिनचर्या, खान पान और शरीर की क्षमता, शरीर की तासीर अलग अलग होती है, तो कोई भी दवाई किसी भी शरीर पे 100% कभी भी काम नहीं करती है, विश्व की कोई भी दवाई हो। लेकिन इसमें जो मैं नुस्खा बताने जा रहा हूँ बहुत ही पावरफुल और स्थायी नुस्खा है। अगर आप किसी माता या बहन को इस तरीके की कोई समस्या है तो इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। ये कई बार आजमाया हुआ नुस्खा है। ये <clears throat> सतावर है, ये सतावर ये आयुर्वेद की प्रमुख जड़ी है। इसको प्रसव के बाद जब महिलाओं को दूध नहीं होता बच्चे के लिए तो उस समय भी देते हैं इसको। तो इसको पीस लेना है, पीस कर इसका पाउडर बना लेना है और इसका आधा चम्मच पाउडर गाय के दूध से सुबह लेना है और 90 मिनट तक कुछ नहीं खाना है। और शाम को भी खाना खाने से 1.5 घंटे पहले आधा चम्मच इसका पाउडर दूध से लेना है। अगर दूध उपलब्ध नहीं हो पाता है तो पानी से भी ले सकते हैं, वैसे दूध से ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके साथ ही सुबह में आंवला पाउडर और धागे वाली मिश्री को समान मात्रा में पीस करके एक चम्मच उसको भी लेना है। इन दोनों औषधियों को के बीच में आधे घंटे का अंतर रखना है। सुबह और इसके अलावा 50 ग्राम फिटकरी और 50 ग्राम नीम के पत्तों को 1 लीटर पानी में उबाल करके छान के किसी बोतल में रख लें। हो सकता है तो कांच की बोतल हो तो ज़्यादा अच्छा है। और उससे दिन में 2 से 3 बार we wash करें। We wash करने से भी बहुत अच्छा रिजल्ट और जल्दी रिजल्ट होता है। नहाते समय मतलब we wash जो करते हैं उसमें साबुन का इस्तेमाल नहीं करना है आपको, क्यों एक पीएच मापक्रम होता है, वो मापक्रम बिगड़ जाता है। योनि के अंदर एक पीएच मापक्रम होता है निश्चित, वो साबुन लगाने से डिस्टर्ब हो जाता है। साबुन का यूज नहीं करना है आपको। तो इस तरीके से। और खान पान में पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना है जब तक दवाई खानी है तब तक। और आपको तेज मिर्च मसाले, बाहर की चीज़ें, जंक फूड, फास्ट फूड नहीं खाने हैं। चाय और कॉफ़ी का, गर्म चीज़ों का सेवन भी नहीं करना है। तो इस तरीके से अगर आप लगातार इसका सेवन करते हैं तो आपको पुरानी से पुरानी leucorrhea से मुक्ति मिल जाएगी। आप दवाई स्टार्ट कर दी खाने, कुछ लोगों को 10 दिन में ठीक हो जाती है, कुछ लोगों को महीना लग जाता है। लेकिन दवाई जब बंद करनी है तो धीरे धीरे करके टेपर डाउन करनी है, एकदम से दवाई को नहीं छोड़ना है। तो इस प्रकार पूरी सावधानी और सुरक्षा रखेंगे। तो इस प्रकार मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अगर आपको पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। और लेटेस्ट वीडियो को अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.